आषाढ़ का पहला दिन। हवा का जोर, वर्षा की झड़ी, झाड़ों का गिर पड़ना, कहीं गर्जन का जाकर दूर सिर के पास फिर पड़ना, उमड़ती नदी का खेती की छाती तक लहर उठना, ध्वजा की तरह बिजली का दिशाओं में फहर उठना। ये वर्षा के अनोखे दृश्य जिसको प्राण से प्यारे, जो Chaatak की तरह तकता है बादल घने कजरारे, जो भूखा रहकर धरती चीर कर जग को खिलाता है, जो पानी वक्त पर आए नहीं तो तिलमिलाता है। अगर आषाढ़ के पहले दिवस के प्रथम इस क्षण में वही हलधर अधिक आता है कालिदास से मन में, तो मुझको क्षमा कर देना। भवानी प्रसाद मिश्र। हवा का जोर, वर्षा की झड़ी, झाड़ों का गिर पड़ना, मतलब आषाढ़ में तेज हवा के साथ बिजली कड़कती है और काले बादल आसमान में उमड़ घुमड़ कर तेज वर्षा की बौछारें धरती को नहला देती हैं। कहीं पेड़ उखड़कर गिर पड़ते हैं। कहीं गर्जन का जाकर दूर सिर के पास फिर पड़ना, मतलब कहीं दिल दहला देने वाली दमकती बिजली के साथ होने वाला मेघों का गर्जन, मतलब गड़गड़ाहट कहीं दूर सिर के पास जाकर गिर पड़ता है। उमड़ती नदी का खेती की छाती तक लहर उठना, मतलब नदी में पानी का बहाव तेज होता है और जैसे बाढ़ का रूप धारण कर वह खेती की छाती तक लहर उठती है।
ध्वजा की तरह बिजली का दिशाओं में फहर उठना मतलब बादल के घर्षण के साथ आसमान एक छोर से दूसरे छोर तक एक ध्वजा की तरह बिजली फहर उठती है। ये वर्षा के अनोखे दृश्य जिसको प्राण से प्यारे। मतलब बारिश के ये अनोखे दृश्य किसान को जान से प्यारे होते हैं। जो chaatak की तरह तकता है बादल घने कजरारे। Chaatak पक्षी केवल स्वाति नक्षत्र में होने वाली वर्षा का पानी पीता है, इसलिए हमेशा बादलों की ओर आस लगाए ताकता रहता है। उसी तरह किसान भी बादलों को ताकता रहता है। जो भूखा रहकर धरती चीर कर जग को खिलाता है, मतलब किसान खुद भूखा रहकर मेहनत करके धरती चीर कर अनाज उगाता है, जग को खिलाता है। जो पानी वक्त पर आए नहीं तो तिलमिलाता है। बीज बोने के बाद किसान को पानी की ज़रूरत पड़ती है। पानी वक्त पर न मिले तो वह दुख से तिलमिला उठता है, बेचैन हो उठता है। अगर आषाढ़ के पहले दिवस के प्रथम इस क्षण में वही हलधर अधिक आता है कालिदास से मन में, तो मुझको क्षमा कर देना। मतलब किसान हल चलाता है, इसलिए कवि उसे हलधर कहते हैं। आषाढ़ के पहले दिन आने वाले बादल को देखकर कवि को किसी यक्ष के विरह या कोई प्रेम भावना याद नहीं आती, बल्कि उसे किसान की याद आ जाती है। इसलिए कवि भवानी प्रसाद मिश्र कालिदास जी से माफी मांगते हैं।